हेलो फ्रेंड जैसे देख पार आज मेरे पास हीरो होंडा सूपर स्प्लेंडर है आई 3S वाला वर्जन यहां पर दिख पा रहा होगा आई 3S तो यह गाड़ी में आज इशू है आप देख पा रहेंगा वाइरिंग पूरा खोल के रखे हैं इसमें जो करंट नहीं आ रही है बहुत कल दिन भर इसी में मतलब लगे रहें बट गाड़ी में करंट नहीं आया है आज फर्स टाइम हो पूरा फट के चुरसट हो रहा बट करंट नहीं आ रहा है बहुत ज्यादा परिशानी हो रही है तो सबसे फ़हले आपको बताएंगे किस तरह सिसका एक इका स्टेप कैसे चेक करना है कि गाड़ी में करंट नहीं तो इसको कैसे सही किया जाता है उसके बारे में बताएंगे तो वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होगी कल पूरा दिन इसी में वेस्ट कियें देख पारें इसका पूरा फुल वाइरिंग हारनेस और सबसे इंपोर्टन कै कैसी इसका स्टेप करने का है उसके बारे मताएंगे और इकस इसमें एक्स्ट्रा कोईल यहां पर दीख पारें आए तीरी एसका लगाया गिया है यह भी खराब होने से topl 서 com अलग्या लग्ग कर रहें तो इसम करना कोईवार देना नहीं है इसमें गाड़ी महारी कुरांट किस रीजन से नहीं आ रही है उसके बारे में बताते हैं तो दोस्तों सबसे पहले चालू करते हैं इसके मेगनेट से मेगनेट से अट कल मैंने आपन किया थे यहां पर आपको दिख पा रहा हूगा मेगनेट का पेकिन न्यू इंस्टॉल किया है तो क्या-क्या मैंने इसमें प्रोसेस यूज किया, क्या-क्या है, इसमें मैंने चेक किया, उसके बारे मैं आपको सारे चीज डिटेल में बताते हैं, कोई मतलब ऐसा ने कि इस चीज को मैंने चेक किया, बट आपको नहीं बताये ता कि आपको प्रोब्लम फेस करना सके, जो- को बहुत बार होते हैं कि फिकप कोईल में ठोड़ा बहुत भी डश्ट आ जाएगा तो गाडी मारे श्टार्ट नहीं होगी तो फाइनली इसको मैंने खोला इसके अंदर कोईल को वश्क किया बट गाडी करंट आरे ट्र05 war में आता है इस जिखंढ पर आरे ऐनिट इसको बना चारजर इसमें छेक करने तो सबसे पहले हैं से ओपन करना से देख पारहें यह ओपन हो गया और यहां पे देख फारहें है चैर वाइर है यह तो यह जो में है स्टार्टников ही यह रेडवाला वायर तो इसमें आप मल्टी मिटर से भी च्रेक्ट कर सकते थे टुवेल वेल्ट qn या फिर किक मार के यूज कर सकते आप चेक कर सकते बोडियमिंसाइब करके ति तो समझ लेना हमारा मेगनेट सेट से ही है तो सबसे पहले यहां पर हम आपको वायर टच करके दिखाते हैं कि हमारी बोडी में इसमें जो करन्ट आ रहे किने फिर सीडी आए को और बढ़ेंगे तो फ्रेंट फैनली यहां पर मैंने रेड़ वायर को अटेज किया और इस जग इधर आपको हम दिखाते हैं तो यहां पर देख पा रहे है करन्ट आ रहा है यहां पर करन्ट आ रहा है आपको दिख पा रहा होगा अब हमें जो तो फ्रेंट यहां पर आपको समझ में आ गिया होगा इस जो रेड़ वायर में चेक करना है अब यहां से आपको इधर सीडी में आपको check करना है, इस CDI वाले wire में, red वाले wire में current आ रहा है, कल पूरा दिन इसमें waste किये हैं, तो आपको सिर्फ first step बता दे रहे हैं, ताकि आप check कर सकें, तो normal CDI को open कर लेते हैं, फिर आपको कैसे check करना है, वैसे बताते हैं, तो फ्रेंड यहां पर चार wire है, तो इसमें ज वाईरिंग मिस होगी तो इस जगा पे current नहीं आएगा तो यहाँ पे हम चेक करेंगे ताकि confirm हो सके कि इसके बीच में कहीं से वाईरिंग कट है या नहीं है अगर इस जगा पे current आएगा फिर हम आगे ht कोयल के पास जाएंगे फाइनली इस जगा पर हम चेक करते हैं फिर आपको हम दिखाते हैं कैसे इसमें current आता या नहीं आता है और आप problem को कैसे solve कर सकते हैं इस problem को current का बहुत ज्यादा यूश्य आता i3S में तो दोस्तों यहाँ पे current चेक करना यह red और black वाले wire में तो एक चीज आपको यहाँ पे बता दें जो notice करने वाली चीज है इस जगाँ पे current दो रीजन से नहीं आ सकता है एक तो इधर magnet से होते हैं आराद unit के बीच में अगर कहीं से wire cut हो फिर भी यहाँ पे current नहीं आगा दूस है यह हमारा TCI unit CDI के पास जाता है यह जो red में black वाला wire है और यहाँ पे red में black वाला वायर है तो दो रीजन से यहाँ पे current नहीं आएगा या तो इसके बीच में wire cut हो या तो हमारा ignition खराब हो जब इस जगह पे current नहीं आएगा तो इस जगह पे हम चेक करते हैं इसमें हमारा दो चीज क्लियर हो जाएगा या तो हमारा ignition खराब होई नहीं सकती क्योंकि हमारा जो इसमें neutral light और इसमें बाकी सारा चीज आइथरियस का function वगेरा सारा चीज होरन वगेरा बज़रे तो इगनेशन का खराब होने का कोई chances नहीं तो सिर्फ देखते हैं इसके बीच में कहीं तो current नहीं बताता है तो इस जगह पर चेक करना है यहां पर ध्यान से देखें तो देख बारा हो यहाँ पर इस पर अस पार्क हो रहा है इससे आपको यह कन्फरम होगी और इसके बीच में कहीं पर वायर कट नहीं अब हम इसमें CDI unit गया है इसको असेंबल कर लेते हैं इसको असेंबल करने के बाद यहां पर जो इसको एच्टी कोईल बहुत से भाई बोलते हैं बहुत से भाई बोटल कोईल अब इस वाले वायर में हम चेक करेंगे करंट हमारी आ रही या नहीं आ रही तो दोस्तों इसमें आप जो मेन और लास्ट प्रोसेस है इसके जो अगर इस जगह पर आ गया है अपको चेक करना है कि हमारे एच्टी कोईल तक करंट पहुच रहा है कि नहीं पहुच रहा है वही खराब पड़ जाता है जिससे आपके दो तिन इस्चू हो सकती है गाड़ी का होरन बजएगा बट इंडिकेटर शो नहीं करेगा जब इंडिकेटर शो नहीं करेगा तो आपको कंफर्म हो जाना है और यही एस्टेप चेक करना है या वो गलेमर हो आई-3S वाली या आ अगर यहां तक करन आएगा जब सबसे पहले एक बार वाइरिंग के पास तो सबसे पहले सको हम चेक कर लेते हैं तो दोस्तों फैनल यहां पर वायर कनेक्ट है और इस जगह बोडिम नच करना है तो इस जगह पर कोई करंट नहीं दोस्तों तो फाइनल अब जो एक रिजन इसमें सिर्फ बचा है एक प्रोब्लम यहां पे देख पार है न्यूटल लाट जल रही है पॉरन बज रहा है बट इंडिकेटर शोने कर रहा है तो सिर्फ इसमें एक प्रोसेस होता है हमारा आई 3S का कोईल तो फ्रेंड यह जो कोईल है आई 3S में सभी गाड़ियों में लगा होता है इसके ओपर भी अगर अलग से वीडियो बनेंगे इसके सारा वायर कहां से आता है फिर भी आपको दो तिन इसका जो वायर बता देते हैं यह जो हमारा ब्लेक में रेड है यह हमारा से आता है और TCI unit से आता है यह हमारे yellow lighting का हो गया यह neutral light का हो गया और यह जो एक है green में red पती यह हमारा I3S जो कलच दबाने के बाद काम करता है बट इसके ओपर हम अलग से वीडियो बनाएंगे तो यही हमारा खराब है कलीशी को उपर बहुत सारा मेनत किया है बट हम अधर all service center में search किया बट I3S का यह coil हमें available नहीं मिल पाया तो next time इसको अभी मैंने एक चालू गाड़ी है glamour जिससे मैं इसको लाओंगा और उसको आपको हम चेक करके दिखा देते confirm कि इसी से problem होता है current हमारी गाड़ी आएगी और start होगी इसको हम फिलाले भी ठोकते हैं और एक दूसरी गाड़ी है खड़ी glamour आपको दिखा दें वह सामने यह glamour है इससे हम open करके आपको दिखाते हैं तो दोस्तों finally मैंने coil install किया और इस जिए पर current चेक कर रहा है तो देख पार एक फुल स्पार्क है पूरा time waste करने के बाद पूरा सर्च करने के बाद और हम जैसे road side मेकनिक के बस एक ही उपाय है या कोईल तो पर्चेस नहीं कर सकते हैं तो सिर्फ आप एक ही चीज कर सकते हैं कोई भी आपके पास भायक हो उससे आप लगा के चेक करने कंफर्म हो ले जब नए कोईल डाले क्योंकि 1350 रुपय कोईल कदाम है और एक बात और कोई भी कोईल लेने से पहले उसका पार्ट नमबर से मेच कर ले मैंने तो दूसरी गाड़ी से इंस्टॉल किया सिर्फ चेक करने के लिए कंफर्म होने के लिए कि ये कोईल खराब है अब सिर्फ इसमें निव कोईल इंस्टॉल करना है इस जगह पे आप दिखा दें इधर लगा के इधर इंस्टॉल है आपको स्पार्क पलंग में दिखा देते हैं इधर करन्ट आ रहे हैं तो दोस्तों यह इंफोर्मेटिव वीडियो जिस तरह से आपको टॉपिंग में चेक करने के लिए बताएं उस तरह से आप चेक कर सकते हैं और इसकी फुल वाइरिंग डिटेल देना एक अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को जरू से जरू सब्सक्राइब कीजिए और बहुत से भाई कमेंट कर रहे थे कि आइधिरियस कैसे वार करता है उसके बारे भी वीडियो बना तो वीडियो बहुत जल्द लाएंगे देख पा रहे हैं भी वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं ताकि उसका वीडियो हम अपलोड कर सकें यह सूपर स्प्लेंडर है थैंक्स